मुहरम 2021 की पूरी तरीके से गाइडलाइन्स जारी हो गई है मजिलिस में 50 से अधिक नहीं जुलूस बर्भी रोख और क्या-क्या नियम बनाए गए है चलिए इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देख ले इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर अभी तक अपने इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे तो क्या गैडलाइन्स जारी हुए चलिए जान लेते हैं मुहरम को लेकर गैडलाइन्स जारी की गई है कि गैडलाइन्स के मताबिक मजलिसों में पचास से अधिक लोग शरीक नहीं हो सकेंगे कोई भी जुलूस नहीं निकाल पाएगा बरिष्ट सिया धर्मगुरू ने मुहरम को लेकर कुछ बिद्दू की गैडलाइन्स जारी कर दिया है उधर दुरूलूम फरंगी महल मौलाना खालिद रसीद ने कहा कि आनलाइन मजलिस ही होंगे अकेले सुन्नतवल जमात के करोना प्रोटोकाल और सरकार की गैडलाइन्स को रहेगा है डी सीपी ट्राफिक के रईस अक्तर ने बताया कि सुरक्चा के मद्द नजरू डाइवर्जन करेगा पकापुल में बड़ा वा छोटा इमामबारा तक बहानों के लिए मार्क बंद रहेगा मौलाना ने अपील किये कि घरों के इमामबारों में अलम और ताजिय रहे दस भी महरम को ताजिय दफनाने के लिए दो लोग ही जाएं ताजिय घर ले जाने के लिए समय भीड ना चुटे सरवजनेक इस्थान पर ताजिय नहीं रखा जाएगा कोविट प्रोटोकाल का सब प्रतिसत पालन करें बोई परिशानी होने पर उल्मा जिला पिरसासन और पुलिस से संपर करें तो दोस्तों महरम को लेकर ये नहीं गाइड लाइन्स जारे किये जो अब फाइनल हो चुटी तो आप क्या लगता है क्या इस का पालन होगा या नहीं हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं तो आप मिलते हैं नेश्क ट्यू में एक नई जानकारी साथ तब तक आप अपना ख्याल रखें स्वाफ तरवाएं सता रपाएं टेक केर और गुड़ बाई